वेलकम फ्रेंड्स, मैं मनीष सैनी एक बार फिर आपसे स्वागत करता हूँ। आज हम एंडोक्राइन सिस्टम में किडनी के द्वारा सिक्रेट होने वाले हार्मोन पर डिस्कस करने वाले हैं। तो शुरू करते हैं फ्रेंड्स। उससे पहले हम नॉर्मल किडनी की जो स्ट्रक्चर है उसको थोड़ा सा देख लेते हैं। इसका जो वेट होता है वो 150 ग्राम। मेजरमेंट में अगर बात करें तो 11 सेंटीमीटर लॉन्ग होती है, 6 सेंटीमीटर विड्थ होती है और 3 सेंटीमीटर थिक होती है। अब हम किडनी के द्वारा सिक्रेट होने वाले हार्मोन पर डिस्कस करेंगे। तो किडनी के द्वारा फाइव मेजर हार्मोन का सिक्रेशन होता है। फर्स्ट है एरिथ्रोपोएटिन, सेकंड है थ्रोम्बोपोएटिन। इसके अलावा kidney renin hormone, prostaglandin hormone और कैल्सीट्रियोल्स हार्मोन, विटामिन डी जो एक्टिव फॉर्म है का सिक्रेशन करती है। अब हम देखेंगे कि रेनिन जो हार्मोन है उसका सिक्रेशन कहाँ से होता है। तो रेनिन हार्मोन का secretion granular cell of JGA, JGA का मीन्स है जक्स्टा ग्लोमेरुलर अपार्टस से होता है। रेनिन का कार्य क्या होता है? एक एंजियोटेंसिनोजन प्लाज्मा प्रोटीन होती है, उसको एंजियोटेंसिन फर्स्ट में चेंज करता है। एंजियोटेंसिन जो फर्स्ट है उसको एंजियोटेंसिन सेकेंड में चेंज किया जाता है एंजियोटेंसिन कन्वर्टिंग एंजाइम के द्वारा जो लंग्स से सिक्रेट होता है। ये एंजियोटेंसिन जो सेकेंड है वो ब्लड वेसल्स पर एक्शन करता है और उनको कॉन्ट्रैक्ट करवाता है ताकि ब्लड जो प्रेशर उसको बढ़ाया जा सके। इसके थ्रू ये मेंटेन करता है बीपी को। रेनिन का सिक्रेशन क्यों होगा? कुछ कंडीशंस हैं, या तो लो ब्लड प्रेशर हो जाए, लो प्लाज्मा सोडियम हो जाए, सोडियम का लेवल है वो प्लाज्मा में कम हो जाए, या फिर ईसीएफ मीन्स एक्स्ट्रा सेलुलर जो फ्लूइड है उसमें कमी हो जाए तो भी इसका सिक्रेशन होगा। सेकंड हम बात करेंगे इरिथ्रोपोइटिन जो हार्मोन है इसका secretion endothelial cell of kidney से होता है। इरिथ्रोपोइटिन जो हार्मोन है फ्रेंड्स ये बोन मेरो पर एक्शन करता है और वहाँ पर बोन मेरो को आरबीसी का प्रोडक्शन करने के लिए स्टिमुलेट करता है ताकि आरबीसी की संख्या बढ़ाई जा सके। तो फ्रेंड्स आपको वीडियो पसंद आया होगा। वीडियो देखने के लिए आप सभी का धन्यवाद। हम नेक्स्ट जल्द ही मुलाकात करेंगे नई वीडियो के साथ।